इस वीडियो में हम Neosporin Dusting Powder के बारे में जानेंगे। इस पाउडर को हम कब यूज़ कर सकते हैं, कब इसे यूज़ नहीं करना चाहिए, इसको यूज़ करने का सही तरीका क्या है और इसके क्या-क्या Side effects हो सकते हैं। Neosporin Dusting Powder 10 ग्राम के छोटे से पैक में आता है, जिसकी एमआरपी अभी नाइन्टी फोर रुपीज़ है। ये एक antibiotic medicine है जिसका यूज़ स्किन पर होने वाले bacterial skin infections को ट्रीट करने के लिए किया जाता है। Neosporin powder आपको मार्केट में अलग-अलग ब्रांड्स के नाम से मिल सकता है, लेकिन इसमें तीन मेडिसिन्स का combination होता है जो एंटीबायोटिक हैं। इसमें बेसिट्रेसिन, नियोमाइसिन और पॉलीमिक्सिन बी का combination होता है। ये तीनों मेडिसिन्स मिलकर बैक्टीरिया की ग्रोथ को रोकती हैं और बैक्टीरिया को मारती हैं, जिससे बैक्टीरियल इन्फेक्शन ठीक होता है। इसके यूजेस की बात करें तो इसका यूज़ स्किन पर होने वाले लगभग सभी प्रकार के स्किन इन्फेक्शंस को ठीक करने के लिए फर्स्ट एड एंटीबायोटिक की तरह किया जाता है। अगर कोई ऐसा घाव है जो लंबे समय से ठीक नहीं हो रहा है, उसमें पस भर गया है, तो ऐसे घाव पर आप इसका यूज़ कर सकते हैं। किसी भी तरह का माइनर कट लग गया है या फिर स्किन जल गई है तो स्किन को इन्फेक्शन से बचाने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। बेड सोर यानी लंबे समय से बेड पर रहने से कई पेशेंट्स में स्किन पर घाव हो जाते हैं और उनमें इन्फेक्शन हो जाता है, तो उनको ठीक करने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। न्यूबॉर्न बेबी की कोड को इन्फेक्शन से बचाने के लिए भी इसका यूज़ किया जाता है। यानी अगर बच्चे की नाभि में पानी या फिर पस आ रहा है तो भी आप इस पाउडर का यूज़ कर सकते हैं। अगर स्किन पर कहीं भी कोई पस वाला फोड़ा फुंसी हो गया है तो उस पर भी आप इसे लगा सकते हैं। इस बात का ध्यान रखें कि अगर आपको वायरल या फिर फंगल इन्फेक्शन है तो उसके ऊपर इस पाउडर का यूज़ नहीं करें, क्योंकि फंगल और वायरल इन्फेक्शन पर ये पाउडर अपना इफेक्ट नहीं दिखाएगा। कोई बहुत ज़्यादा गहरा घाव है या फिर सीरियस burn इंजरी है तो उसके ऊपर भी इसका यूज़ नहीं करें। कोई डीप कट या फिर किसी जानवर के काटने का घाव है तो भी आप इस पाउडर का यूज़ नहीं करें। इसी कॉम्पोजिशन की Neosporin ointment भी आती है, जिसका यूज़ भी antibiotic ointment की तरह किया जाता है। जो घाव ज़्यादा गीला होता है उस पर पाउडर का यूज़ किया जाता है और सूखे घाव पर ointment का यूज़ किया जाता है। Neosporin ointment या फिर पाउडर को यूज़ करने के लिए सबसे पहले अपने हाथ धोएं, उसके बाद जहां भी इन्फेक्शन या घाव है उस जगह को क्लीन करके सुखा लें। उसके बाद कॉटन की हेल्प से अफेक्टेड एरिया पर इसे लगा लें। Neosporin powder या फिर ointment के कुछ सामान्य Side effects भी हो सकते हैं, जैसे जहां भी आपने इसे अप्लाई किया है वहां पर खुजली हो सकती है, इरिटेशन हो सकता है, रैशेस हो सकते हैं, रेडनेस हो सकती है और स्वेलिंग हो सकती है। ये Side effects समय के साथ कम हो जाते हैं और हर पर्सन के अकॉर्डिंग अलग-अलग होते हैं। Side effects ज़्यादा हो तो डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें।
अगर आपको Neosporin powder में या फिर क्रीम में यूज़ होने वाली किसी भी मेडिसिन से एलर्जी है तो भी आप इसका यूज़ नहीं करें। तो ये थी पूरी जानकारी Neosporin Dusting Powder और ointment के बारे में। अगर जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और स्वास्थ्य और दवाइयों से रिलेटेड वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.